हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। एक चीज़ ऑब्जर्व करी, ये जो पंगा हुआ है पीछे जिसके अंदर shahrukh khan ने एड्रेस किया है रामचरण को इडली सांबर करके और अनंत अंबानी साहब की प्री वेडिंग फंक्शन के अंदर जहाँ पर सब कुछ हंस खेल रहे थे, ये लोग भी हंस खेल रहे थे और मुझे ऐसा लगता है कि भावनाओं के अंदर बह के उन्होंने इस तरीके से एड्रेस करा shahrukh khan को। क्या इसके अंदर बैड इंटेंशन थी कि नहीं थी? आ, क्या ये एक कैजुअल रिमार्क था? क्या ये आ, कह सकते हैं कि एक किसी रीजन से आए हुए एक इंसान के लिए थोड़ा सा डेरोगेटरी हो सकता है कि नहीं हो सकता? कल थोड़ी सी हमने इसके बारे में बात करी थी, बट आज मैंने कुछ क्वेश्चंस पूछे थे लोगों से कि उनका क्या ओपिनियन है इसके बारे के अंदर, तो ज़्यादा कोई रिप्लाई आए नहीं। यूजुअली मेरे चैनल के ऊपर जो shahrukh khan है उनके भी सपोर्टर्स काफ़ी सारे रहते हैं, बट ज़्यादा कोई रिप्लाई आए नहीं। तो फिर मैं पहुंच गया ट्विटर के ऊपर, तो मैंने कहा ट्विटर के ऊपर रामचरण जी जो है काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं, अनंत अंबानी ट्रेंड कर रहे हैं, आ, लेकिन shahrukh khan ट्रेंड नहीं कर रहे। तो रामचरण जी कि भाई ये बहुत अच्छे स्टार हैं, हम्बल हैं, साउथ से हैं और he will rise and he might come and give a statement, something in the direction of that to his fans that okay, let's me just move on, sometimes it happens and when you are having fun maybe he must have casually said that, Shah Rukh Khan must have casually said that, ऐसा कुछ भी कहा जा सकता है। लेकिन एट द सेम टाइम जो shahrukh khan के खुद के फैंस हैं uh, जो आ सकते थे सपोर्ट के लिए, ये कहने के लिए कि uh, शायद कैजुअली ही कहा होगा, क्योंकि उसके बाद तो they were having fun and in fact जब रामचरण स्टेज के ऊपर भी आता है तो Shah Rukh Khan out of respect bow down भी करता है। ये सब चीज़ें होती हैं। और uh, सलमान खान भी वहाँ पर था, सलमान खान और चिरंजीवी के भी काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप हैं, इन सबके आपस में अच्छे रिलेशनशिप होते हैं। So was it one of those statements wherein you just got carried away because it was a lighter moment, और uh, जो बातें कमरे के अंदर होती हैं वो कई बार कमरे के बाहर निकल आती हैं। वन टू वन चल जाता होता है एक दूसरे के ऊपर बैंटर करना, लेकिन वो बैंटर जब बाहर आ जाता है तो थोड़ा फिर रिएक्शन भी हो जाता है क्योंकि पब्लिक फिगर है। तो जो shahrukh khan के फैंस हैं, जो असली मुद्दा है, क्या वो इस मैटर के अंदर भी सपोर्ट में बाहर नहीं आ रहे? क्योंकि कुछ भी छोटी मोटी भी चीज़ होती है shahrukh khan से रिलेटेड तो वो बड़ी न्यूज़ बन जाती है, वायरल बन जाती है। बट ये जो चीज़ है इसके अंदर मैंने अभी तक कोई भी जो फ़ैन क्लब्स हैं shahrukh khan के, उनको सामने आते हुए नहीं देखा कि क्या हुआ होगा। एक एक वीडियो का जैसे फ्रेम बाय फ्रेम एनालिसिस भी कर देते होते हैं सपोर्ट में आने के, तो कहीं ना कहीं शायद उनको भी ये लग रहा है कि आ, ये जो बात है ये नहीं कहनी चाहिए थी, और ये भी सबको लग रहा है कि यार ये शायद आ, कोई डीमीनिंग बात करने वाली बात नहीं थी, क्योंकि shahrukh khan का ऐसा पर्सोना है ही नहीं, डजेंट मीन डीमीन एनीबडी। तो हो सकता है कि ये आ, भावनाओं में आके मस्ती मस्ती के अंदर बोल दिया गया। क्या है वो तो पता नहीं, बट सभ्यता के दायरे के अंदर ज़रूर कमेंट करो। जिन्होंने एक दूसरे को बोला है उसको बोलो, जो लोग वीडियो प्रेजेंट कर रहे हैं उसको मत बोलो, क्योंकि मेरे से तो खा लोगे। क्योंकि मैंने जब लास्ट टाइम वीडियो करा, शॉर्ट वीडियो था सिक्सटी सेकेंड्स का, उसके अंदर जनरल डिस्कशन हो रही है और उसके अंदर एंड भी वीडियो इसी तरीके से होता है कि अगर जेन्युइनली shahrukh khan ने बोल दिया तो that's maybe it's a questionable thing then, और या फिर कैजुअल बैंटर हो सकता है, तो it's a question या है उसके अंदर, या किसी ने सुना नहीं बड़ी कन्वीनियंटली, और हम ये बोल दें, हम वो बोल दें, हम तुम्हें ये बोल दें, भाई मेरे को मत बोलना यार, मैं बहुत ज़्यादा बड़ बोल रहा हूँ, सॉरी, मैं बहुत कुछ बोल दूंगा। फिर शांति रखो और सभ्यता के दायरे के अंदर अपना ओपिनियन रखो ज़रूर, which is a good healthy way of discussion. वैसे मूवी शूविन जितने भी हैं उनको अकल है, वो ऐसे काम नहीं करते। जो नए आते हैं वो ज़्यादा उछलने लग जाते हैं अंडे की तरह। <laughs> Bye bye.